मैं आपके माध्यम से कहूँ, कोई ऐसा दिन गया है जिसमें आपके पास एक सवाल ना हो किसी रेड का? कभी तमिलनाडु, कभी बंगाल, कभी बिहार, कभी दिल्ली, महाराष्ट्र, कोई ना कोई राज्य। हम्म? ये क्या साबित करता है कि चुनाव नजदीक आ गया और पॉलिटिकल लाइन ले नहीं पा रही है बीजेपी या टॉप जो इनके दो लोग हैं, तो इनको सीबीआई, ईडी वगैरह ना कहा जाए, बेकार बेचारे इन एजेंसीज को बदनाम कर रहे हैं। सत्ता शीर्ष पे बैठे दो लोगों को लगता है कि यही एकमात्र विकल्प है पॉलिटिकली डील करने का, तभी और बढ़ेगा। मैं आपसे कहूं कि प्रतिदिन एक सवाल आपका किसी न किसी रेट से होगा और ये जाहिर तौर पर संदेश देता है कि चीजें कहां तक पहुंच गई हैं। ये जो उफान आ गया है जातिगत सर्वेक्षण का, हर जाति विकास के ताल्लुक से अपना आंकड़ा देखना चाहती है। इन आंकड़ों को डिनाई करने वाले एक्सपोज हो रहे हैं। मैं आज भी कहता हूं, एक बैलेट बॉक्स रख दीजिए और बीजेपी के सांसदों को कहिए कि बिना नाम लिखे जातिगत सर्वेक्षण पे हाँ या ना, जातिगत जनगणना पे हाँ या ना डालें। आश्चर्यचकित हो जाएंगे मोदी जी और अमित शाह जी। उनके अंदर के भी लोग जो इन समुदायों से आते हैं वो ये जनगणना चाहते हैं। अनुप्रिया पटेल जी तो खुल के बोल चुकी है। तो जाहिर तौर पे इसको मैं तो कई दिन से कह रहा हूं कि बिहार से जो सर्वे के आंकड़े आए हैं, प्रधानमंत्री जी को उन आंकड़ों को गले लगाना चाहिए, स्वागत करना चाहिए, क्योंकि कोई भी सरकार अगर समावेशी विकास नीति बनाती है तो उसके लिए ये समकालीन वैज्ञानिक आंकड़ों की जरूरत है। केंद्र सरकार समझती है ना कि तिजोरी उनकी बपौती है ना, ये लोगों का एक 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 उनके खून पसीने की कमाई है, और उसमें अगर आप अपने विरोध के दलों की सरकार को परेशान करने की कोशिश करें तो आप नागरिक को परेशान कर रहे हैं और इसके नतीजे आपको भुगतने होंगे।